हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं Anuradha और स्वागत है आपको Anuradha Care चैनल में। बहुत सारे महिलाएं हर महीने कंसीव करने के लिए ट्राई करते हैं, pregnant करने की तैयारी करते हैं, लेकिन हर महीने उनका period आ जाता है। कंसीव ना करने के पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं। उन कारणों में से एक है आपका अंडा ना बन पाना, यानी कि anovulation. सो आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपके अंदर अंडा बन भी रहा है या फिर नहीं? क्योंकि प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए एक महिला के अंदर अंडा सही से बनना बहुत ज़रूरी है और एक पुरुष के अंदर हेल्दी स्पर्म का होना भी बहुत ज़रूरी है। कुछ कुछ लक्षण ऐसे होते हैं जिसे आप पता कर सकते हैं या फिर गेस कर सकते हैं कि शायद आपके शरीर में अंडे सही से नहीं बन पा रहे हैं। अगर आप छः महीने, एक साल या फिर उससे भी ज़्यादा समय से ट्राई कर रहे हैं और आपके प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो रहा है और ये सब लक्षण आपको दिख रहे हैं तो एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर जांच करवाएं। सो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर ये सब लक्षण आपको दिख रहे हैं तो शायद आपके अंडे सही से नहीं बन रहे हैं। सो पहला जो लक्षण है वो है irregular period. Irregular period तो बहुत सारे महिलाओं का आता है, लेकिन irregular period का मतलब क्या है वो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका period साइकिल लेंथ यानी कि दो period के बीच में जो गैप होता है वो 25 दिन से कम या फिर 35 दिन से ज़्यादा है तो उसे हम irregular period कहेंगे। अगर आपका period इरेगुलर आ रहा है इसका मतलब यही है कि आपके शरीर में जो हार्मोन्स है उसका इम्बैलेंस है, यानी कि वो संतुलित नहीं है, इसके वजह से आपका पीरियड्स इरेगुलर आ रहा है। एक महिला के शरीर में जो अंडा बनने का प्रोसेस होता है वो हार्मोन के बैलेंस के ऊपर बहुत ज़्यादा निर्भरशील होता है। अगर आपके शरीर में हार्मोन्स का इम्बैलेंस होगा तो पीरियड्स भी इरेगुलर हो जाएगा और साथ ही साथ आपका अंडा भी ठीक से नहीं बन पाएगा। सो ये तो गया पहला लक्षण। दूसरा जो लक्षण है वो है आपका period का फ्लो। period का फ्लो यानी कि पीरियड्स के दौरान कितने समय तक आपके शरीर में ब्लीडिंग हो रहा है, यानी कि ब्लीडिंग टाइम। अगर period के दौरान सिर्फ स्पॉटिंग हो रहा है या फिर सिर्फ एक या दो दिन तक के लिए ब्लीडिंग हो रहा है तो इसका मतलब यही है कि आपके शरीर में माइक्रो न्यूट्रिएंट की कमी है, हार्मोन की इम्बैलेंस भी हो सकता है और साथ ही साथ हीमोग्लोबिन यानी कि ब्लड भी कम हो सकता है। माइक्रो न्यूट्रिएंट के कमी से या फिर हीमोग्लोबिन के कमी से या फिर जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ हार्मोन्स होते हैं उसके कमी से आपके शरीर में अंडे ना बनने का भी चांसेस रहता है। इसके साथ साथ अगर आपको सात दिन से ज़्यादा ब्लीडिंग हो रहा है तो ये दर्शाता है कि आपके शरीर में लो प्रोजेस्टेरोन लेवल है और अगर लो प्रोजेस्टेरोन लेवल होता है तो इस क्षेत्र में भी आपके अंडे सही से नहीं बन पाते हैं। तीसरा जो लक्षण है वो है लैक ऑफ cervical mucus. एक महिला के शरीर में cervical mucus का प्रेजेंस होना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ये दर्शाता है कि आपके शरीर में जो हार्मोनल बैलेंस है वो सही से हो रहा है। अगर आपका जो cervical mucus यानी कि वेजाइना से जो फ्लूइड होता है वो कम बन रहा है या फिर बिल्कुल नहीं बन रहा है तो ये दर्शाता है कि आपके शरीर में ईस्ट्रोजन की कमी है। और अगर आपका शरीर में ईस्ट्रोजन की कमी है तो इसके वजह से भी आपके अंडे ना बनने की पूरी पूरी चांसेस होता है। महीने के बीचों बीच यानी कि आपके पीरियड के चौदहवां, पंद्रहवां या फिर सोलहवें दिनों में अगर आपके वजन से कुछ चिपचिपे का पदार्थ निकलता है जो कि एग वाइट का तरह स्ट्रेची होता है और दोनों उंगलियों से लेने से वो स्ट्रेच हो जाता है, तो ये बहुत ही एक अच्छा साइन माना जाता है क्योंकि ये ovulation को दर्शाता है, यानी कि आपका अंडा सही से बन रहा है। लेकिन अगर ये सब प्रोसेस आपके शरीर में नहीं हो रहा है तो ये दर्शाता है शायद आपके शरीर में एग नहीं बन रहा है। इसके अलावा और कुछ कुछ लक्षण होते हैं जो कि दर्शाता है कि शायद आपको पॉलीसिस्टिक ओवरियन सिंड्रोम है, यानी कि आपके शरीर में बहुत सारे अंडे मैच्योर तो हो रहे हैं लेकिन एग रिलीज नहीं हो पा रहा है। सो उनमें से कुछ लक्षण ऐसे हैं जैसे कि आपके शरीर में अगर अनवांटेड हेयर ग्रो कर रहा है, आपके ज़्यादा पिंपल्स हो रहा है, आप ज़्यादा वेट गेन कर रहे हैं, और इसके साथ साथ अगर आपके पीरियड्स इरेगुलर आ रहे हैं, आपका पीरियड्स के दौरान ज़्यादा क्रैम्पिंग या फिर ज़्यादा पेन हो रहा है, ये जो सारे लक्षण हैं वो पॉलीसिस्टिक ओवरियन सिंड्रोम या फिर पीसीओडी का लक्षण हो सकता है। अगर आपको पीसीओडी या फिर पीसीओएस है तो भी आपके अंडे ना बनने का पूरी पूरी चांस है। सो, ये जितने भी सारे लक्षण मैंने बताया, अगर आपको ये सब लक्षण दिख रहे हैं और आप कंसीव करने के लिए कोशिश कर रहे हैं बहुत दिनों से और कंसीव नहीं कर पा रहे हैं तो, तो ज़रूर ही ये सब लक्षण पर आप एक बार ध्यान दीजिए और डॉक्टर से अपना चेकअप अवश्य करवाएं। सो, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर मदद करेगा ये जानने में कि आपका एग बन रहा है या फिर नहीं। सो, और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ। तब तक के लिए stay healthy and stay happy. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। अगर अभी तक आपने Anuradha Care चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट कीजिए ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको आगे भी चलकर मिलती रहे।